आज ही doubtnet आप डाउनलोड करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाउ So the question is plant growing under the average condition of temperature and moisture are हमारे option option 1 hygrophytes option 2 MSO phytes option 3 hydrophytes and option 4 epiphytes fine So option 1 की बात करें that is hygrophytes तो hygrophytes ऐसे plant होते हैं जो कहां grow करते हैं in a wet condition ठीक है जहां बेज बहुत ही ज़्यादा water की availability क्या हो ज़्यादा हो soil wet हो वहाँ पे plant grow करता है option 2 की बात करें that is mesophytes ठीक है So mesophytes में क्या होता है plant को requirement क्या होती है moderate amount of water present हो ठीक है इसको क्या बोलते है mesophytes बोलते है ठीक है अब आते हैं हम लोग option 3 की तरफ that is hydrophytes So यह ऐसे plants है जो की only in present of क्या है water के presence में ही grow करते हो ठीक है इसको क्या बोलते है hydrophytes बोलते है ठीक है अब option 4 की तरफ आते है option 4 क्या बोल रहा है हमारा epiphytes बोल रहा है तो epiphytes basically ऐसे plants होते है जो कहां grow करते है जहांपे moisture यह जो plant है यह कहां grow करता है प्क्याप्य करते है satisfied आफ यह बन् नद अड़िक्ट स्वाश्य थैक्ट स्वाच्य अंड्रEइ water or from debris accumulating around it ठीक है इसको क्या बोलेंगे accumulating around it fine इसे प्लांट से जो अधर प्लांट पे ग्रो करते हैं और मौशर कहां से लेते हैं that is from the air ठीक है या फिर डेपरीज से सो ती अगर कोशन के बात करें तो हमारे कोशन में बोल रहा है कि प्लांट ग्रोईंग अंडर अधरेज कंडिशन ओफ तेंप्रेचर और मौशर यानि मौडरेट टेंप्रेचर होना जी कहां पे होगा that is option 2 so the answer is option 2 में सो फाइट सोगा थे क्लासिक्स से ट्वेल से लेके मीट आई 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 टी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तास मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ही डाउनलोट करें डाउट ने टाप या वाट्साप कीचे अपने डाउट आट चार्सो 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 पर